नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
दिल्ली के प्राइवेट अस्पतालों को सीएम arvind kejriwal की चेतावनी, कहा ब्लैक मार्केटिंग करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। जी हां, दिल्ली में बढ़ते हुए इस बीमारी के मामलों के बीच सीएम arvind kejriwal ने प्राइवेट अस्पतालों को फटकार लगाई है। डिजिटल प्रेस कॉन्फ्रेंस में सीएम ने प्राइवेट अस्पतालों को चेतावनी देते हुए कहा कि आप गलत हरकत करते हैं तो आप पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। सीएम केजरीवाल ने कहा कि ऐप पर दिल्ली के सभी अस्पतालों की जानकारी है, लेकिन कुछ अस्पताल बेड की गलत जानकारी दे रहे हैं। सीएम ने कहा कि अस्पताल पहले शिकायत करते थे कि बेड नहीं, लेकिन ज़्यादा कहने पर 20 से पचास हज़ार की मांग करते थे। उन्होंने कहा कि ऐसी ही शिकायतों के समाधान के लिए दिल्ली सरकार ने ऐप लॉन्च की है। हमने ऐप में सारी जानकारी डाल दी है कि कहां बेड खाली है और कहां नहीं। सीएम केजरीवाल ने कहा कि इस मुसीबत की घड़ी में भी कुछ हॉस्पिटल बेड्स की ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं। मैं उनको चेतावनी देना चाहता हूं कि ऐसा हॉस्पिटल कोई कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अस्पताल इलाज करवाने के लिए बनाए गए हैं, पैसे कमाने के लिए नहीं। उन्होंने कहा कि सरकारी जमीन पर बने हुए सभी अस्पतालों को इस बीमारी के मरीजों का इलाज करना ही होगा। इनसे इनकार करने वाले अस्पतालों के खिलाफ सरकार सख्त कार्रवाई की जाएगी। तमिलनाडु सरकार ने निजी अस्पतालों में इस बीमारी के इलाज के लिए शुल्क सीमा की तय। जी हां, तमिलनाडु सरकार ने राज्य के निजी अस्पतालों में इस बीमारी के इलाज की खातिर लिए जाने वाले शुल्क की सीमा तय कर दी है और घोषणा की है कि अस्पताल मरीजों से निर्धारित स्तर से अधिक फीस नहीं वसूल सकेंगे। सरकार ने कहा कि गहन चिकित्सा इकाइयों में प्रतिदिन का शुल्क पंद्रह हजार रुपये से अधिक नहीं होना चाहिए तथा सामान्य वार्ड में बिना लक्षण वाले मरीजों तथा मामूली लक्षण वाले मरीजों के लिए यह अधिकतम साढ़े सात हजार रुपये होना चाहिए। निजी अस्पतालों द्वारा इस बीमारी के इलाज के लिए अत्यधिक फीस वसूलने संबंधित मरीजों की शिकायत के बाद स्वास्थ्य सचिव बीला राजेश की अध्यक्षता वाली एक समिति ने सरकार को निजी अस्पतालों के लिए उचित शुल्क संबंधी एक रिपोर्ट सरकार को दी थी। एक आधिकारिक विज्ञप्ति में बताया गया है कि सरकार ने रिपोर्ट के आधार पर शुल्क की अधिकतम सीमा तय कर दी है। इसमें कहा गया है कि जो शुल्क बताए गए हैं वे अधिकतम हैं। बिहार में कांग्रेस ने की प्रवासी मजदूरों को दस दस हजार रुपए देने की मांग, सीएम नीतीश कुमार को लिखा पत्र। जी हां, बिहार युवा कांग्रेस ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को एक पत्र लिखकर जहां इस बीमारी के दौरान मुख्यमंत्री आवास से नहीं निकलने को लेकर कटाक्ष किया, तो वहीं प्रवासी मजदूरों को लेकर निशाना भी साधा। युवा कांग्रेस ने प्रत्येक प्रवासी मजदूर को तत्काल दस दस हजार रुपये देने की मांग भी की। बिहार युवा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ललन कुमार ने नीतीश कुमार को लिखे पत्र में कहा कि काफ़ी दिनों से आप अपने मुख्यमंत्री आवास से भी बाहर नहीं निकले हैं। ललन कुमार ने पत्र में मांग करते हुए लिखा कि बिहार से आने वाले सभी प्रवासी मजदूरों को और राज्य के सभी गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को बैंक खातों में दस दस हज़ार रुपये तत्काल भेजे जाएं। जब तक कि प्रवासी मजदूरों को रोजगार नहीं मिल जाता है, तब तक उन्हें पेंशन या भत्ते के तौर पर प्रतिमाह ढाई हज़ार रुपये दिया जाए। उन्होंने कहा कि आखिर यही मजदूर राष्ट्र निर्माता है, दुर्भाग्य है कि जो आज पिछली पंक्ति में खड़ा है। हरियाणा में समाप्त हो सकती है युवाओं की बेरोजगारी, सरकार ने किया यह काम। जी हां, लॉकडाउन और इस बीमारी के बीच हरियाणा के युवाओं के लिए रोजगार पाने का सुनहरा मौका है। कंपनियां अपनी ज़रूरत के मुताबिक डिमांड करेंगी और उन्हें कर्मी मिल जाएंगे। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने कहा कि सरकार ने युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मुहैया करवाने और उद्यमियों के सहयोग के लिए हरियाणा उद्यम मेमोरेंडम के नाम से एक नया पोर्टल लॉन्च किया है। इसके जरिए सरकार का उद्देश्य युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार दिलाना है। दुष्यंत अपने आवास से साइबर चौपाल कार्यक्रम के तहत फेसबुक लाइव के माध्यम से जनसंपर्क कर रहे थे। साइबर चौपाल में युवाओं ने उनसे सवाल भी पूछे। इस मौके पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भी मौजूद रहे। साथ ही उप मुख्यमंत्री ने बताया कि सरकार अपनी उद्यमी युवाओं को अपनी आवश्यकता अनुसार नौकरियां दिलाने का कार्य करेंगे। रोजगार पोर्टल के जरिए भी युवाओं को रोजगार मुहैया करवाया जाएगा। 24 घंटे बिजली की आपूर्ति करने के लिए सीएम योगी ने किया यह काम। जी हां, उत्तर प्रदेश में सीएम योगी आदित्यनाथ ने हर जगह पर 24 घंटे बिजली आपूर्ति देने के अपने अभियान का बड़ा कदम बढ़ाया है। उन्होंने अपने सरकारी आवास पर 3135 करोड़ रुपए की लागत से बने हुए 28 विद्युत उप केंद्र का शिलान्यास तथा लोकार्पण किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ इस अवसर पर ऊर्जा तथा अतिरिक्त ऊर्जा स्रोत मंत्री श्रीकांत शर्मा व राज्य मंत्री रमाशंकर सिंह पटेल और बिजली विभाग के अधिकारी मौजूद थे। सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस अवसर पर कहा कि इतने उपकेंद्र मिलने के बाद से प्रदेश में विद्युत आपूर्ति व्यवस्था और बेहतर होगी। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि लॉकडाउन में भी उत्तर प्रदेश देश का पहला ऐसा राज्य है जहां पर इतनी योजनाओं का लोकार्पण तथा शिलान्यास किया गया। अपने बयान में आगे उन्होंने कहा कि हमारा प्रयास प्रदेश में हर जगह पर चौबीसों घंटे बिजली आपूर्ति करने का है। हम अपने इस अभियान में सफल भी होंगे।